इस वीडियो में हम प्लांट सेल में पाया जाने वाला एक सेल ऑर्गेनेल जिसका नाम है chloroplast, इसके बारे में समझेंगे। जैसा कि आप जानते हैं, प्लांट सेल एक यूकैरियोटिक सेल है जिसमें सबसे बाहर सेलुलोज की बनी हुई सेल वॉल पाई जाती है और सेल वॉल के नीचे सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन पाई जाती है। यूकैरियोटिक सेल में डबल मेम्ब्रेन वाले सेल ऑर्गेनेल जैसे माइटोकॉन्ड्रिया और chloroplast जैसे कोशिकांग भी पाए जाते हैं। Mitochondria is power house of energy और chloroplast जो है वो फूड सिंथेसिस करता है, मोस्टली ग्लूकोज का निर्माण करता है। इसी प्रकार से यूकैरियोटिक सेल के अंदर वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, केंद्रक पाया जाता है। क्योंकि अपन प्लांट सेल की बात कर रहे हैं तो प्लांट सेल में एक लार्ज वैक्यूल, बड़ी रिक्तिका उपस्थित होती है। तो इस प्रकार से यहाँ हम बहुत सारे chloroplast इस डायग्राम में देख पा रहे हैं। यदि हम इन chloroplast की स्ट्रक्चर की बात करें, संरचना की बात करें, तो मैं आपको ले चलता हूँ एक दूसरे डायग्राम में। यहाँ पर हमने इस हरित लवक की संरचना को थोड़ा बड़ा करके दिखाया है। तो चलिए समझते हैं chloroplast की स्ट्रक्चर कैसी होती है। यह एक डबल मेम्ब्रेन वाला सेल ऑर्गेनल है जिसमें सबसे बाहर एक आउटर मेम्ब्रेन और उसके अंदर की ओर जो है वो इनर मेम्ब्रेन पाई जाती है। आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन के बीच का जो स्पेस है उसे अपन इंटर मेम्ब्रेन स्पेस कहते हैं। इसी प्रकार से इनर मेम्ब्रेन के अंदर जो एक्वेटिक फ्लूइड भरा होता है, जो तरल पदार्थ भरा होता है, उसे स्ट्रोमा नाम दिया गया है। एक्वियस फ्लूइड, तरल पदार्थ स्ट्रोमा के नाम से जाना जाता है। फोटोसिंथेसिस में होने वाली डायरेक्ट रिएक्शन, अप्रकाशिक अभिक्रिया इसी भाग में स्ट्रोमा में ही संपन्न होती हैं। इसी प्रकार से आपको यहाँ पर जो ग्रीन कलर के कॉइन लाइक स्ट्रक्चर दिखाई दे रही हैं, इसे हम थाइलेकोइड कहते हैं। यहाँ पर एक सिक्के जैसी ये संरचना एक थाइलेकोइड है और उसके ऊपर दूसरी थाइलेकोइड और फिर उसके ऊपर अगली थाइलेकोइड एक ढेरी के रूप में उपस्थित होती हैं और ये इस प्रकार से जो पूरी एक ढेरी एक सेट बनाती हैं उसे अपन ग्रेनम कहते हैं। यानी कि ग्रेनम जो है वो एक प्रकार का स्टेक ऑफ थाइलेकोइड्स है, यानी कि थाइलेकोइड्स की एक ढेरी है।
यहाँ पर एक ग्रेनम को दूसरे ग्रेनम, ग्रेनम से जोड़ने के लिए एक ब्रिज लाइक स्ट्रक्चर आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, एक सेतु जो आपको दिखाई देता है ये, इसे अपन लेमिला कहते हैं। क्योंकि यह लेमिला इस स्ट्रोमा वाले भाग में प्रेजेंट है, इसलिए इसका नाम स्ट्रोमल लेमिला भी कहा जाता है। जैसा कि आप यहाँ इस डायग्राम में देख पा रहे हो, एक थाइलेकोइड की अगर अपन काट काट के देखें तो इसमें हमें जो तरल पदार्थ भरा हुआ दिखाई देगा उसका नाम है ल्यूमेन। थाइलेकोइड में पाया जाने वाला जो पदार्थ है उसको ल्यूमेन कहा जाता है, यानी कि inside of the thylakoid is known as lumen. तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर एक chloroplast की इनर स्ट्रक्चर को यहाँ थोड़ा समझा। और अब हम यदि एक इस अकेले इस थाइलेकोइड को बाहर निकाल के यहाँ इसको जूम करके देखें, इसको बड़ा करके देखें, तो यहाँ भी हमें इसमें और भी बहुत सारी संरचनाएं दिखाई देंगी।